वॉलिवुड एक्ट्रस प्रियंका चोप्रा ने साल 2018 में अमेरिकन सिंगर निक जोनस से जोधपुर में हिंदू और इसाई रिती रिवा से शादी की थी और शादी के बाद अपना सरनेम चेंज करके प्रियंका चोप्रा जोनस कर लिया था जिसे इनके फैंस ने काफी जादा पसंकिया था मगर आपको जानकर हरानी होगी कि अब social media पर इन्होंने अपना सरनेम चेंज कर लिया है जी हाँ जोनस नाम को हटा दिया है जिससे इनके फैन काफी confused है कि क्या एक्ट्रस प्रेंग का चोपड़ा निक जोनस तु तलाग दे रही है लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि एक्ट्रस प्रेंग का चोपड़ा आखिर कर क्यों अपने पती के नाम से अपना सरनेम जोनस ह तक बने रहे पर उससे पहले एक्ट्रस प्यंका चोपड़ा के लिए वीडियो को लाइक करना ना भूले वॉलीवुड में देशी गल कही जानी वाली एक्ट्रस प्यंका चोपड़ा और अमेरिकन सिंगर निक जोनस हमेशा सही अपने रोमेंटिक तस्वीरों के जरिए लाइ प्यंका चोपड़ा ने अपने शोशल मेडिया अकाउंट और इंस्टाग्राम से अपने पती के नाम का हटा लिया है जिसके बाद इनके फैंस काफी परिशान है और अंदाजा लगा रहे हैं कि क्या प्यंका चोपड़ा और निक जोनस के बीच कुछ ठीक नहीं चल रहा है जिस वजह से प्यंका चोपड़ा निक जोनस को तलाग दि रही है लेकिन अभी तक इस बात को लेकर एक्ट्रस प्यंका चोपड़ा ने कोई कंफॉरमेशन नहीं दिया है साथे इनके पती के तरफ से भी कोई कंफॉरमेशन सामने नहीं आई है वहीं खबरों के मताबिक बता दे कि प्रियंका चोप्रा और निक जोनस के बीच अभी किसी बात को लेकर कोई अनबन नहीं हुई है बलकि हाल ही में दोनों ने अपना एक नया घर खरीदा है जहां ये अपने परिवार के साथ दिवाली मना के पूजा करते हुएद नजर आये थी जिन तस्वीरों को प्रियंका चोप्रा ने शोशल मीडिया पर शेयर भी किया था साथ ही ये भी कहा था कि उनके लिए हमेशा खास रहेगा इसी वजे से अनुमान लगाया जा रहा है कि क्या पता ये सिर्फ खबरे हो बलकि प्रियंका चोप्रा अपने पतीनिक जोनस को तलाग ना दे रही हो झाल झाल